आपकी स्थिति क्या होगी, क्योंकि आप पार्टी को लीड कर रहे हैं और आप पार्टी, आपकी पार्टी नंबर, नंबर वन की पार्टी है। जब सीट डिस्ट्रीब्यूट जब भी होगा, आप हाइपोथेटिकल की बात नहीं है, लेकिन जो रियलिटी है उसके आधार पर अगर हम देखें तो ऐसी स्थिति में आने वाले विधानसभा चुनाव में क्या BJP ही नंबर वन पार्टी बनकर उभरेगी विधानसभा चुनाव में?
इसमें
और ऐसी सूरत में आप दोबारा चीफ मिनिस्टरशिप क्लेम कर सकते हैं?
देखिए,
क्या आपका खुद का दावा रहेगा?
देखिए दो चीजें हैं। पहले तो इसमें किसी के मन में शक होना ही नहीं चाहिए कि BJP will be number one, BJP he number one पार्टी बनने वाली है। Maharashtra में दूसरी कोई पार्टी नंबर वन बन ही नहीं सकती, BJP नंबर वन पार्टी बनने वाली है। और मेरा क्या होगा, कौन चीफ मिनिस्टर बनेगा, हमारी पार्टी में इसका फैसला हम नहीं करते। इसका फैसला भारतीय जनता पार्टी का पार्लियामेंट्री बोर्ड करता है, हमारे नेता करते हैं, हमारे प्रधानमंत्री जी करते हैं। उचित समय पर वो फैसला करेंगे, जो वो फैसला करेंगे आपको उससे अवगत कराया जाएगा। जहां तक भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, 2024 की लोकसभा में, 2024 की विधानसभा में BJP will be number one party in Maharashtra.
आपका क्लेम यानी पार्टी का क्लेम चीफ मिनिस्टरशिप पर रहेगा कि नहीं रहेगा, क्योंकि ये सबसे बड़ा सवाल है। पिछले साल की सिचुएशन अलग थी, पॉलिटिकल सिचुएशन अलग थी, उसके आधार पे आपने फैसला लिया था।
देखिए, आप, आपको जो हेडलाइन चाहिए BJP ने क्लेम किया, ये मैं नहीं दूंगा, क्योंकि इसका फैसला 2024 में ही होगा, हमारा पार्लियामेंट्री बोर्ड करेगा।
दो ठीक है ना, लेकिन ये तो आप कह सकते हैं ना कि पार्टी किस, मतलब आपने चीफ मिनिस्टरशिप पर क्लेम नहीं छोड़ा, ये तो आप कह सकते हैं। आपका क्लेम तो रहेगा उस पर, आप चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं,
आपको लगता है हमने छोड़ दिया है?
नहीं छोड़ा है, मुझे तो नहीं लगता।
आपको लगता है हमने छोड़ दिया है? हाँ, बस ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
सवाल ये आता है इसके बाद में कि आज की एक चर्चा ये हो रही है कि जैसे मध्य प्रदेश में हमने देखा या पश्चिम बंगाल में हमने देखा कि कई केंद्रीय मंत्रियों को या सांसदों को कहा गया कि आप विधानसभा के चुनाव लड़िए। उसी तरीके से रिवर्स में Maharashtra में देखा जा रहा है, उसमें कई लोगों के नाम आ रहे हैं कि उन्हें कहा जाएगा कि आप लोकसभा के चुनाव लड़िए। आपका भी नाम उसमें लिया जा रहा है कि बड़े फेसेस हमको दिल्ली में चाहिए, नए फेसेस हमको दिल्ली में चाहिए। आपकी बात पहले भी हो रही थी कि आपको शायद दिल्ली में बुलाया जाएगा, आपको कैबिनेट मंत्री बनाया जाएगा। Maharashtra में कई लोग ये इच्छा व्यक्त कर भी चुके हैं। क्या आप, आप दिल्ली जाने के लिए उत्सुक हैं आज की स्थिति में, या आपका कार्यक्षेत्र आपको लगता है कि Maharashtra होना चाहिए? आप कहां खुश रहेंगे सबसे ज्यादा?
देखिए, पहली बात तो यह है कि पार्टी जिस दिन कहेगी दिल्ली आना है दिल्ली आऊंगा, जिस दिन कहेगी मुंबई रहना है मुंबई रहूंगा, जिस दिन कहेगी तुम्हारी आवश्यकता नहीं नागपुर चले जाओ, उस दिन नागपुर चला जाऊंगा। मैं पार्टी का कार्यकर्ता हूं, पार्टी मेरे बारे में तय करती है, मैं तय करता नहीं हूं, इसलिए मेरी उत्सुकता का कोई विषय नहीं है। लेकिन ये जो पतंगबाजी चलती है कि इनको कहा गया है, उनको कहा गया है, उनको कहा गया है, ये पतंगबाजी में कोई उसमें सच्चाई नहीं है, किसी को कहा नहीं गया है, कहा जाने का सवाल भी नहीं है। मैं आपको एक चीज बोलता हूं, देखिए, अल्टीमेटली चीजें पॉलिटिकल रियलिटी से ड्राइव होती है।
और पॉलिटिकल रियलिटी क्या है? तो मेरी पार्टी ने Maharashtra के लिए मेरी लीडरशिप को कल्टीवेट किया, तो उन्होंने कल्टीवेट किया, इसलिए आज मैं Maharashtra का लीडर हूं।
जी।
तो जिस दिन उनको लगेगा कि कोई दूसरा लीडर कल्टीवेट करना है तो दूसरा लीडर कल्टीवेट होगा। जब तक दूसरा लीडर वो कल्टीवेट नहीं करेंगे तब तक मैं लीडर हूं। और आज मैं जिस प्रकार के पॉलिटिकल रियलिटी को समझता हूं और मेरी पार्टी के वर्किंग को मैं जितना समझता हूं, मुझे लगता नहीं है कि अभी मुझे दिल्ली बुलाया जाएगा। Maharashtra में मैं काम करूंगा, Maharashtra का ही काम मुझे दिया जाएगा और Maharashtra में मैं सरकार वापस लाऊंगा।
अब 26 जनवरी 2024 को हमारा मूड ऑफ द नेशन का और एक सर्वे आएगा, क्या चौथे पार्टनर की जरूरत पड़ेगी आपको लोकसभा के पहले?
देखिए, आप एक बात ध्यान में रखिए, आप कोई भी मूड नाप लीजिए, Maharashtra का मूड तय हो चुका है और ये मूड ये मोदी जी के साथ है और ये मोदी जी को 40 से ज्यादा सीटें देकर ही रुकने वाला।
सर बहुत बहुत शुक्रिया, आपने IndiaToday Conclave की शुरुआत आपने इस तरीके से की। उम्मीद करते हैं कि अगले साल जब आएंगे तब हम Maharashtra के प्रोग्रेस पर बात कर पाए। कोalition धर्म आप कैसे निभाते हैं उस पर भी हमारी नजर रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया सर।
नहीं, मेरा तो आपको निवेदन होगा, ये कोएलिशन धर्मा वगैरह चलते रहता है साहब, विकास के ऊपर बात होनी चाहिए। ऑलवेज हम लोगों ने एटलीस्ट 60% टाइम ये विकास के ऊपर देना चाहिए।
सर विकास पर बात तब होगी जब अरिथमेटिक ठीक होगा।
नहीं नहीं, अर्थमेटिक की जरूरत नहीं है, बिना अर्थमेटिक के भी हम कर लेते।